Good morning my dear friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज एक और नई नर्सरी आ गई हूँ। ये नर्सरी है अरपा पुल के नीचे, गमला वाली नर्सरी के नाम से जानते हैं और इसका नाम इंडियन नर्सरी भी है, जो छत्तीसगढ़ बिलासपुर में पड़ती है। काफ़ी दिनों से सोच रही थी इसका विजिट करूँगी, ये वीडियो बनाऊँगी। आज फ़िलहाल आई हूँ, इस समय कुछ काम से आई थी तो मैंने सोचा चलो यहाँ भी जाके कुछ प्लांट भी ले लेते हैं, साथ ही वीडियो भी बना लेते हैं। तो देखिए इंडोर प्लांट का कलेक्शन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और यहाँ एक चीज़ और बोलना चाहूँगी फ्रेंड्स, यहाँ प्लांट जो है ना काफ़ी अच्छे हेल्दी हैं। ये कोई प्रमोशन नहीं कर रही हूँ मैं, बट मैं और भी नर्सरी में लगातार विजिट कर रही हूँ तो जो मुझे दिख रहा है वही आप लोग से शेयर कर रही हूँ। जैसा कि मेरे घर के पास की नर्सरी में प्लांट काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होते हैं, उसी तरह से इस नर्सरी में भी मुझे पौधे जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्दी लगे हैं। प्राइस भी बहुत रिजनेबल प्राइस है। अभी तक जितने भी नर्सरी में मैंने देखा है प्राइस लगभग ज़्यादा ही रहते हैं, लेकिन इस नर्सरी में मुझे प्राइस जो है बहुत कम लगे। सीजनेबल जो प्लांट है उनके प्राइस तो उन्होंने पच्चीस रुपये बताया है, जो शायद ही किसी नर्सरी में होगा जो ये इस नर्सरी में है। सरकारी नर्सरी में भी मैंने कल वीडियो शेयर किया था, उसमें भी तीस रुपये बताए थे सीजनेबल प्लांट के, यहाँ पर जो है कम है। और देखिए फिलोडेंड्रन गोल्डन वाली है, एस्पेरेगस फर्न वगैरह भी है यहाँ पर। ये है अम्ब्रेला प्लांट, काफ़ी ज़्यादा बूसी, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। तो इंडोर का कलेक्शन मैं आपको दिखा रही हूँ। इंडोर प्लांट यदि आप चाहते हैं तो यहाँ एक बार ज़रूर विजिट करें। ये सरकंडा के पास पड़ती है, अरपा पुल के नीचे इंडियन नर्सरी। यहाँ देखिए सभी का प्राइस भी मेंशन है इसमें, आप देख सकते हैं वीडियो में। और रबड़ प्लांट है, वेरीगेटेड वाले हैं, क्रोटोन प्लांट है, अरिका पाम है, पाम की बहुत सारी वैरायटी है और कुछ हेज प्लांट भी है। देखिए इस तरह से अरिका पाम थोड़े बड़े बड़े साइज़ के भी हैं। अरेलिया की बहुत सारी वैरायटी यहाँ मिल जाएगी आपको। ज़्यादा बड़ी नर्सरी नहीं है, बिल्कुल छोटी नर्सरी है, लेकिन पौधे काफ़ी ज़्यादा कलेक्शन बहुत अच्छे हैं यहाँ पर। क्रोटोन के तो इतने अच्छे लगे मुझे, जैसे कि मेरे जो घर के पास की नर्सरी में भैया जो रखते हैं प्लांट, उसी तरह के प्लांट यहाँ भी मुझे लगे। क्रोटोन काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। एक्जोरा भी देखिए काफ़ी बड़े बड़े साइज़ के हैं और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से हुई है। तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे भी आकर, और मैं भी सोच रही हूँ कुछ प्लांट लेकर जाऊँगी, उसका भी वीडियो बहुत जल्द आप लोग से शेयर करूँगी। एक्जोरा भी काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है, बहुत अच्छे हैं। फर्न की भी कुछ वैरायटी है और कुछ देखिए हेज प्लांट भी हैं। तो छोटी नर्सरी है, कलेक्शन खूब अच्छे हैं और साथ ही साथ प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। आप देख रहे हैं पॉली बैग में लगे हुए हैं नर्सरी वाले और कितने अच्छे हेल्दी हैं। ये चांदनी का प्लांट है जिसमें इनकी पत्तियां जो है ना डस्ट टाइप के रहते हैं, जैसे डस्ट लग गया होगा ना, इस तरह के सिल्वर कलर टाइप का है। और ये भी चांदनी का प्लांट है। चांदनी का ये मैंने नया देखा और एक दो नर्सरी में देखा था। और देखिए ये वाले, ये वाला कौन सा पौधा है, अरेलिया का ही ये वैरायटी है। अरेलिया में ये वाली वैरायटी मेरे पास नहीं है, मन तो कर रहा है कि एक ले जाऊं। ये लगता है डॉर्फ वैरायटी के हैं और अक्सर करके मैंने इसको ऐसे ही देखा है।
एक्जोरा डार्क वैरायटी वाले भी देखिए वाइट कलर के हैं और रेड कलर के। वाइट ज़्यादातर यहाँ ज़्यादा दिखा मुझे और पिंक कलर और रेड कलर। तो डार्क वैरायटी के हैं, काफ़ी अच्छे हैं, हेल्दी हैं, बहुत ही अच्छा है। अगर एक्जोरा चाहते हैं तो ज़रूर विजिट करें। और यहाँ पर कुछ मुसेंडा के भी प्लांट हैं। तो इस तरह से एक्जोरा का उन्होंने रेट जो है पचास, साठ और सत्तर रुपये रखा है। तो मेरे ख्याल से ऐसा होगा फ्रेंड, जैसे जैसे ग्रोथ होगी उस हिसाब से प्लांट का प्राइस होगा। गुलदाउदी देखिए, गुलदाउदी छोटे डॉर्फ वैरायटी वाले हैं, येलो कलर, पिंक कलर ज़्यादा दिख रहे हैं, वाइट कलर है, सब में कलियां आ गई है। तो ऐसे पौधे हमें ज़रूर ले जाने चाहिए जिसमें कलियां हों वो, और ख़ास तौर पे जिसमें फ्लावर खिल चुके हों, जिससे क्या होगा कि आ, हमें जो है पौधों के बारे में पता चलेगा और ख़ास तौर पे वो प्लांट हमारे पास डबल नहीं होंगे जिनमें फ्लावर नहीं खिले होंगे। तो इस तरह के पौधे हैं। तो गुलदाउदी भी यहाँ काफ़ी अच्छे लगे, छोटे छोटे पौधे हैं, बहुत अच्छे। देखिए यहाँ पर कोलियस, कोलियस का कलर बहुत प्यारा है और ये सारे कलर मेरे पास हैं। और यहाँ बगल में साल्विया, साल्विया की ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर पोल्का डॉट यदि आप चाहते हैं तो पोल्का डॉट के बहुत सारे कलर्स थे, खूब अच्छे लग रहे थे। मन तो कर रहा था कहीं मैं भी ले लूँ। गजानिया के भी देखिए ग्रोथ अच्छी है, दो चार में तो फ्लावर भी आए थे, येलो कलर, वाइट कलर, इस तरह के फ्लावर थे गजानिया में। गजानिया के प्लांट मैंने अभी भी एक भी परचेज नहीं किया है। देखती हूँ कौन कौन से पौधे ले जा पाती हूँ। बस रीज़न यही होता है फ्रेंड्स कि मुझे जो है यहाँ से दूर पड़ता है, मैं तिफरा में रहती हूँ, ये सरकंडा में है तो थोड़ा दूर हो जाता है। जाफरी मेरे गोल्ड के प्लांट देखिए इस तरह से हैं, ज़्यादा हेल्दी नहीं है लेकिन थोड़े बहुत अच्छे ही हैं, मतलब कुछ प्लांट तो बहुत ही अच्छे हैं। तो कलर बहुत प्यारा है, देखिए खूब अच्छा लग रहा है कलर। और बहुत सारे जो भी सीजनेबल प्लांट हैं वो भी हैं, तो आप यहाँ आकर ले जा सकते हैं प्लांट। इस नर्सरी में आकर मुझे एक चीज़ तो अच्छा लगा, सीजनेबल जितने भी प्लांट है वो सारे प्लांट आपको मिल जाएंगे। ख़ास तौर पे मैं कैलेंचू के लिए आई थी, तो कैलेंचू मुझे ऑरेंज और येलो कलर के कैलेंचू चाहिए था, हाइब्रिड वाला, जो मुझे मिला तो यहाँ, लेकिन उसका प्राइस भैया काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली बता रहे थे, डेढ़ सौ रुपये बोल रहे थे। तो देखती हूँ ले जाती हूँ कि नहीं ले जाती हूँ। ये भी देखिए बहुत ही खूबसूरत कलरफुल पत्तियों वाला पौधा, ये पौधा मेरे पास भी है। और अरेलिया की वैरायटी है यहाँ पर, टेबल कामनी, मिनी टेबल कामनी भी है। और अब आ गए हैं सीजनेबल प्लांट की तरफ। तो देखिए यहाँ पर और भी बहुत सुंदर पिंक पर्पल कलर के फ्लावर वाले पौधे हैं, विनका है। और जितने भी सीजनेबल प्लांट हैं उनका प्राइस उन्होंने मुझे लगभग ट्वेंटी फाइव रुपीज़ ही बताया है। कुछ पौधे हैं जिनके प्राइस अलग हैं, वो भी मैं आगे बताऊंगी। तो देखिए यहाँ पर सदाबहार पच्चीस रुपये में दे रहा है। विनका कहीं भी मुझे पच्चीस रुपये में नहीं मिला है, हर जगह तीस तीस रुपये ही बताए हैं। और ये गेंदा, गेंदा बड़ा बड़ा साइज़ का अच्छा है और पौधे की ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी है। येलो कलर, ऑरेंज कलर, दो कलर में आपको मिल जाएंगे। ये पिटूनिया देखिए, पिटूनिया की ग्रोथ काफ़ी अच्छी लगी मुझे, बहुत ही अच्छी है। पच्चीस रुपये में कोई बुरा नहीं है, बहुत अच्छा हेल्दी प्लांट है।
एक ये वाला पौधा, पता नहीं क्या नाम है इसका, उन्होंने कुछ नाम बताया था, मैं भूल गई। और मैं लेना चाह रही थी इस पौधे को, मैंने सोचा भी था लूँगी करके, लेकिन जब इसके फ्लावर्स मैंने एक दो पौधे में देखे ना, बिल्कुल छोटे छोटे से फ्लावर थे, इस वजह से मैंने इस प्लांट को नहीं लिया। और यहाँ पर और भी कुछ कलरफुल फ्लावर वाले पौधे हैं, विनका है और डायंथस है तो देखिए इस तरह के बहुत ही अच्छे हैं। तो मैंने तो नहीं लिया ये वाला और डायंथस मेरे गार्डन में कुछ मैंने ग्रो किए हैं और देखूँगी कलर अगर अच्छे मिलेंगे डायंथस तो मेरे घर के पास भी नर्सरी में मिल जाता है, लेकिन डायंथस यहाँ भी बहुत अच्छी है ग्रोथ डायंथस की। तो फ्रेंड्स नर्सरी हम विजिट करते हैं, नर्सरी में पौधे लेने जाते हैं, लेकिन हमेशा मन में ख्वाहिश यही रहती है हम गार्डनर्स की कि हम कोई भी नर्सरी जाएँ तो हमें पौधे जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्दी मिले और बूसी मिले, जिससे कि क्या है कि हम अपने गार्डन में लाएँ तो उनमें ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर आए। देखिए मेरी गोल्ड कितना खूबसूरत लग रहा है ऑरेंज कलर का। स्ट्रॉबेरी लेना चाहते हैं तो स्ट्रॉबेरी का भी पौधा यहाँ पर था। जरेनियम की देखिए ग्रोथ काफ़ी अच्छी लगी मुझे जरेनियम। मैंने तो बेबी प्लांट लिया है और मेरे भी पौधे लगभग अब इतने बड़े बड़े हो गए हैं। जरेनियम का प्राइस उन्होंने फिफ्टी रुपीज़ बताया है। ये है एस्टर। एस्टर की भी ग्रोथ मुझे बहुत अच्छी लगी, काफ़ी ज़्यादा अच्छे हेल्दी हैं। और ये जो है हाइब्रिड एस्टर हैं, देसी एस्टर भी आते हैं। पिटूनिया की कुछ और भी यहाँ पर पॉलीबैग उन्होंने रखा है जिसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, फ्लावरिंग पर लगभग आ ही गया है। साल्विया है रेड कलर के। और यहाँ पर क्रोटोन, तो सबके प्राइस यहाँ मेंशन है। यदि आप इस नर्सरी में विजिट करेंगे तो आपको पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप देख देख कर जान सकते हैं कौन से पौधे की क्या प्राइस है। ये मुझे सबसे अच्छा लगा। कई नर्सरी में ऐसा होता है कि साथ ही साथ कोई लड़के रहते हैं, वो घूमते हैं, वो बताते हैं, या बार बार आपको पूछना पड़ता है नर्सरी वाले भैया से। लेकिन यहाँ मुझे एक चीज़ बहुत अच्छा लगा, यहाँ पर मेंशन है सारे प्लांट के प्राइस, तो आप खुद ही डिसाइड कर सकते हैं, देख सकते हैं और जो आपको पसंद हो वो प्लांट आप निकलवा सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा लगा नर्सरी। और देखिए इस तरह के पौधे हैं, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं और अच्छे हैं। सीजनेबल प्लांट यदि आपको चाहिए तो इस नर्सरी में आकर आप ले जा सकते हैं। मैं यहाँ पर जो ख़ास मकसद से आई हूँ, मेरा मकसद ये है, मुझे कैलेंचू के प्लांट चाहिए थे और कुछ बेबी प्लांट चाहिए थे, ख़ास तौर पे गेंदे के। मैंने कई यूट्यूबर के चैनल पर देखा था, यहाँ पर बेबी प्लांट काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं, क्योंकि लगभग मैंने तीन चार नर्सरी विजिट किया है, वहाँ पर बेबी प्लांट ख़त्म हो गए हैं। देखिए पोल्का डॉट पिंक कलर और वाइट कलर में कितना खूबसूरत लग रहा है, बहुत प्यारा है। ये कटिंग से इजली ग्रो हो जाता है, तो वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, एक बार आप खरीदेंगे कटिंग से ढेर सारे प्लांट तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब चलते हैं दूसरी साइड। यहाँ पर क्या क्या पौधे हैं, ये भी डहेलिया है। देखिए यहाँ पर डहेलिया की भी प्राइस बहुत अच्छे हैं। डहेलिया का प्राइस उन्होंने मुझे फिफ्टी रुपीज़ बताया था एक पौधे का, फिफ्टी या फोर्टी बताया था। और यहाँ पर गुलदाउदी देखिए, काफ़ी अच्छी ग्रोथ है गुलदाउदी की, इसमें कलियाँ नहीं आई हैं। पोल्का डॉट है ग्रीन कलर वाले, ग्रीन और वाइट कॉम्बिनेशन में। ये टमाटर और बैगन के भी प्लांट है। टमाटर के प्लांट काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं, चूँकि मैंने तो घर पर बहुत सारे बेबी प्लांट टमाटर के लाए थे। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये है कैलेंचू ऑरेंज कलर के, लेकिन कैलेंचू का प्लांट मुझे उतना हेल्दी नहीं लगा सच कहूँ तो।
और जो पॉट में लगे हैं वो ज़्यादा हेल्दी है। आगे वीडियो में मैं दिखाऊँगी, पॉट में भी लगा हुआ मैंने देखा है। यहाँ पर song of India indoor plant भी यहाँ पर और भी रखे हुए हैं। ड्रेसिना है और जितने इंडोर प्लांट है वो सारे हैं। तो मैं एक बार आपको दिखा देती हूँ, देखिए इस तरह के प्लांट हैं। हेल्दी तो आपको दिख ही रहे होंगे, रबड़ प्लांट भी है, वेरीगेटेड वाले भी हैं, ब्लैक पत्ती वाले भी हैं। तो चलिए चलते हैं दूसरी साइड, जहाँ पर और कौन कौन से पौधे हैं, बेबी प्लांट हैं कि नहीं। एक ये फ्लावर मैंने देखा फ्रेंड्स, पता नहीं ये क्या है, बहुत ही खूबसूरत लगा, पर्पल कलर के फ्लावर्स खिल रहे थे। यहाँ पर फिर से मेरी गोल्ड है। इस तरफ़ देखिए, इस तरफ़ आते हैं तो यहाँ पर भी गुलदाउदी के पौधे हैं और मोर पंखी है, बड़े बड़े पॉट में लगे हुए हैं। अडेनियम के भी प्लांट यहाँ पर है, लेकिन उतने ज़्यादा हेल्दी नहीं लगे। अडेनियम का प्राइस उन्होंने ढाई सौ रुपये बताया मुझे। और ये पोल्का डॉट और पोनसिटिया देखिए यहाँ पर, पोनसिटिया आप चाहते हैं तो ले जा सकते हैं, लगभग मुझे लगता है सारे रेड कलर के ही हैं। डहेलिया है यहाँ पर, एस्टर है और एस्टर भी काफ़ी अच्छी हेल्दी है। तो इस तरह के पौधे या इस नर्सरी में अभी मिल रहे हैं। और यहाँ देखिए अडेनियम, ये अडेनियम उन्होंने ढाई ढाई सौ रुपये बताया और सारे के सारे जो हैं ग्राफ्टेड अडेनियम हैं। तो मैंने तो अडेनियम नहीं ज़रूर बताइएगा।
तो कैसी लगी नर्सरी?
और ये बिलासपुर छत्तीसगढ़ की नर्सरी है, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। कुछ मैं बेबी प्लांट लेकर आई हूँ, उसका वीडियो बहुत जल्द आप लोग से शेयर करूँगी। बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, बेबी प्लांट काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। डहेलिया के, पिटूनिया के, जितने भी सीजनेबल प्लांट के बेबी प्लांट आपको चाहिए तो यहाँ मिल जाएंगे। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.